हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि माँ का दूध बढ़ाने के लिए ओट्स की हेल्दी ड्रिंक कैसे बनाई जाती है। इस हेल्दी ड्रिंक को आप as a weight loss drink भी ले सकते हैं और ये माँ का दूध बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं ड्रिंक। मार्केट में सबसे बेस्ट ओट्स जो हैं मेरे हिसाब से क्विकर ओट्स हैं और पतंजलि ओट्स हैं। मैं यहाँ पर पतंजलि ओट्स का इस्तेमाल करूँगी। में हमें वन कप ओट्स, तीन कप पानी, दो कप दूध और सिनेमन स्टिक जो दूध की सप्लाई बढ़ाती है, दालचीनी दूध की सप्लाई बढ़ाती है। और अगर आपको मिठास चाहिए तो आप जूस, शुगर ये सब ऐड कर सकते हैं अपनी टेस्ट के लिए। सबसे पहले हमें एक कप ओट्स लेने हैं और एक तपेली में तीन कप पानी डालना है और पानी को अच्छे से उबालना है। और जब पानी अच्छे से उबल जाए तो अगर हम शुगर या कोई स्वीटनेस के लिए डालना चाहे, गुड़, जैगरी जो भी है वो उसमें ऐड कर दें। और दालचीनी अगर हम मिलाना चाहते हैं तो मिला दें। उसके बाद हम ओट्स को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे मिक्सर में ताकि एक अच्छा पाउडर बन जाए। उसके बाद हम उसको उबले हुए पानी में मिक्स कर देंगे और अच्छे से हिलाएंगे ताकि वो अच्छे से उसकी जो स्मूदी है, स्मूदी टाइप बन जाए। और अच्छे से हिलाने के बाद कोई लम्स ना रहे, हमें ध्यान रखना है। और इसके बाद हमें इसमें टू कप मिल्क ऐड करना है।
में टू कप मिल्क।
मिल्क हम ऐड करेंगे और अच्छे से हिलाएंगे। और इसमें हम फ्रूट जूस भी ऐड कर सकते हैं लास्ट में। दालचीनी अगर हमें मिलानी है तो स्टार्टिंग में जब पानी उबलता है उस टाइम हमें दालचीनी को अच्छे से बॉईल करना है और शुगर और हर चीज़ स्टार्टिंग में पानी में मिलानी है, अच्छे से हिलाना है। और ये हमारी आ, milk booster oats healthy drink जो है वो बन गई है। इसमें आप फ्लेवर के लिए कुछ भी मिला सकते हैं, कॉफ़ी मिला सकते हैं, शेक मिला सकते हैं, एज अप टू you. मैं तो पीती ही हूँ ये ड्रिंक, मैं तो पीती हूँ, साथ में मेरा बेबी भी बहुत इंजॉय करता है, तो बेबी भी मेरे साथ थोड़ा-थोड़ा खाता है। सो बेबी के भी लिए काफ़ी हेल्दी है ओट्स, क्योंकि बेबी का जो डाइजेशन होता है वो काफ़ी अच्छा रहता है ओट्स से। सो फ्रेंड्स, ये थी एक हेल्दी रेसिपी जो माँ के दूध को बढ़ाने वाली है, बेबी के डाइजेशन के लिए भी अच्छी है और वेट लॉस के लिए भी अच्छी है। Thanks for watching my video.
Yum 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 yum.